हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त राजन शर्मा। दोस्तों आज की इस वीडियोस के अंदर हम बात करेंगे टैक्सेस के बारे में। टैक्स के जो ऑप्शन है, text box, header footer, word art, date and time, slide number, symbol, object, ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में सीखेंगे। और ये हमारी वीडियो नंबर टेन है आज की। इससे पहले की वीडियोस में मैंने लिंक के बारे में, इलस्ट्रेशंस के बारे में, टेबल के बारे में और होम के जो ये सारे ऑप्शंस हैं इन सब के बारे में अपने इस चैनल पर वीडियोस अपलोड कर दी हैं। ठीक है, अगर आपने नहीं देखा है तो पहले आप इन सारी वीडियोस को देख लीजिए ताकि आपको आगे इजीली समझ में आता रहे। अगर दोस्तों आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक कर लें ताकि आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको डायरेक्टली मिलती रहेगी। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि टैक्सेस के अंदर जो ये ऑप्शन है वो कब और किस लिए यूज होते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहला ऑप्शन है हमारा Text Box. Text Box क्या काम करता है, जैसे कि यहाँ पर जो हमारे ये जो स्लाइड्स हैं इनको हम यहाँ से स्लाइड्स, सबटाइटल, टाइटल है, इनको हटा देते हैं। अब सिंपली अब Text Box पे क्लिक करेंगे और Text Box पे क्लिक करने के बाद आपके पास देखिए एरो जो है इस तरीके का आ गया है। अब आप यहाँ पर एक बॉक्स ड्रैग कर लेंगे अपने हिसाब से और यहाँ पर आप जो भी टेक्स्ट लिखना चाहते हैं वो आप लिख सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ लिख दिया, आ, जैसे welcome to the to the our channel. ठीक है, यहाँ पर मैंने एक सेंटेंस लिया welcome to the our channel health and educational trust. ठीक है दोस्तों, तो ये हमने क्या किया है, एक टेक्स्ट यहाँ पर लिख लिया। अब इसका साइज आपको बड़ा करना है तो सिंपली आप यहाँ से बड़ा कर सकते हैं। ये सारी चीजें मैं आपको अपनी वीडियो में बता चुका हूँ पहले की, आप देख लेंगे, इजी हो जाएगा। यहाँ से आप इसका टेक्सेस जो है वो स्टाइल चेंज कर सकते हैं यहाँ पर। ठीक है, फिलहाल हम ये नहीं सीख रहे हैं, हम आगे चीजें जो हैं वो देखते हैं। ठीक है, तो ये चीजें मैं पहले बता चुका हूँ, इसलिए मैं आपको ये सारी चीजें दोबारा नहीं बताऊंगा। आप फॉर्मेट पे क्लिक करेंगे हम, तो फॉर्मेट पे क्लिक करने के बाद देखिए कुछ ये ऑप्शंस आ गए यहाँ पर। अब ये ऑप्शंस किस काम आएंगे, देखिए आ, इसको हम पहले नीचे कर लेते हैं, आपको इजी हो जाएगा देखने में। अब ये है हमारा friends word art slide. Word art slide का मतलब जो आपने टेक्स्ट लिखे, ये जो सेंटेंस हमने लिखा है इसकी राइटिंग स्टाइल देखिए चेंज करने के लिए, देखिए ठीक है, तो हम क्या कर सकते हैं, जो भी हमने सेंटेंस लिखा होगा उसकी राइटिंग स्टाइल जो है हम यहाँ से चेंज कर सकते हैं। ठीक है, तो इसके लिए आपको क्या करना, WordArt स्टाइल पे क्लिक करना होगा। अब जो ये कलर है इसकी जगह कोई दूसरा टेक्स्ट फिल कलर चाहिए तो आप यहाँ से टेक्स्ट फिल कलर चूज कर सकते हैं। देखिए आप देख रहे हैं यहाँ पर ये हमारे जो है चेंजेस हो रहे हैं यहाँ पर। ठीक, अब इन टेक्सेस कलर को जैसे ब्लू पे हमने क्लिक किया तो ब्लू आ गया हमारे पास। अब मान लीजिए ब्लू कलर के अलावा आपको यहाँ पर पिक्चर्स ऐड करना है इस टेक्स्ट में, तो आप यहाँ पिक्चर पे क्लिक करेंगे, जो भी पिक्चर, जैसे ये ब्लू कलर जो दिखाई दे रहा है इस ब्लू कलर की जगह कोई टेक्स्ट जो है वो आपको यहाँ पर इस पिक्चर्स में आ जाए, तो उसके लिए आपको क्लिक करना होगा सिंपली पिक्चर में, जहां कहीं भी आपको कोई पिक्चर्स हो जो आपने इसमें मेंशन हो आपके पास। जैसे कि मैं यहाँ पर एक पिक्चर यहाँ से सिंपली लगा लेता हूँ। जैसे कि मान लीजिए मैंने ये पिक्चर यहाँ पर इंसर्ट कर लिया। तो देखिए जो ये टेक्स्ट है इसके अंदर ये पिक्चर जो है वो ऐड हो गई है। अगर आपको ऐसे नहीं क्लियर हो तो मैं बाकी के जो सेंटेंस है इसको यहाँ से डिलीट कर देता हूँ और इस वर्ड को मैं और बड़ा करता हूँ। देखिए आप देख रहे हैं, आप जो है पिक्चर जो टेक्स्ट है इस टेक्स्ट के अंदर जो पहले कलर आ रहा था, जो हमने यहाँ से देखिए यहाँ से तो कलरिंग और ये ठीक है, इस कलर की जगह पर आप क्या कर सकते हैं, हमने यहाँ पर टेक्स्ट क्लिक किया, पिक्चर पे गए और यहाँ से जो भी पिक्चर पूछे, मान लीजिए इस पे फ्लावर पे क्लिक किया और इंसर्ट कर दिया, तो देखिए इसके अंदर ये फ्लावर की जो पिक्चर है वो ऐड हो गई इस टेक्स्ट के अंदर, तो वो आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं टेक्स्ट फील्ड में, ठीक है। मान लीजिए आपको पिक्चर ना ऐड करके ग्रेडियंट करना है तो आप इसको ग्रेडियंट में भी इस तरीके से कलर को टेक्स्ट को फील कर सकते हैं, ठीक। इसकी जगह अगर आपको टेक्सचर चाहिए तो आप यहाँ टेक्सचर पे जा गए, यहाँ पर आप इस जो वर्ड लिखा है आपका वेलकम, इसके अंदर आप इस तरीके से टेक्सचर कलर भी फील कर सकते हैं। ओके ओके नेक्स्ट ऑप्शन है फ्रेंड्स हमारा टेक्स्ट आउटलाइन। टेक्स्ट आउटलाइन क्या है कि आप जो वेलकम लिखा है इसकी जो आउटलाइन है वो ऑरेंज कलर की है। अगर आपको इसका ऑरेंज कलर जो है वो टेक्स्ट लाइन चेंज करना है आउटलाइन कलर, तो आप यहाँ से इस तरीके से चेंज कर सकते हैं। देखिए सिंपल, मैं रेड पे क्लिक कर दिया तो देखिए ऑरेंज से जो आउटलाइन कलर है वो कैसा हो गया, रेड हो गया। अगर आपको नहीं क्लियर हो तो आप वेट पे जाके यहाँ से आउटलाइन कलर थोड़ी सी मोटी कर लीजिए। अब देखिए रेड कलर है, क्लियर है। उसके बाद आप इसकी जो आउटलाइन है वो डैशेस में भी कर सकते हैं इस तरीके से। देखिए ये डैशेस में हो रहा है तो आप यहाँ से, मैं यहाँ से थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ, आपको क्लियर दिखेगा। देखिए मैं यहाँ गया और मैं जब डैशेस पे क्लिक किया तो आप देखिए इसकी जो डैशेस कलर है ये देखिए यहाँ से इस तरीके से जो आउटलाइन है वो डैशेस में क्लियर चेंज होती चली जाएँगी, ठीक है। तो आप यहाँ से ये भी करके देख सकते हैं। ओके नेक्स्ट उसके बाद टेक्स्ट एड इफेक्ट है, शैडो है। आप टेक्स्ट के अंदर शैडो लगाना चाहते हैं, किस तरीके का शैडो आप यहाँ से देख लेंगे, ठीक। आप जब क्लिक करते हैं तो आप देखिए जो टेक्स्ट है इसके साथ साथ देखिए शैडो जो है वो जैसे मैं क्लिक कर रहा हूँ तो शैडो देखिए इधर उधर साइड में जो आ रहे हैं ना वर्ड के साथ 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 ये देखिए ये शैडो जो है वो दिखाई दे रहा है आपको, ठीक है। अगर आपको यहाँ स्क्रीन पे क्लियर नहीं दिखाई दे रहा है तो जब आप फॉलो करेंगे स्टेप्स को जैसे मैं बता रहा हूँ आपको, तो आपको अपने स्क्रीन पे क्लियर दिखाई देगा फ्रेंड्स, ठीक है। तो यहाँ से आप इस तरीके से इसकी शैडो भी चेंज कर सकते हैं। देखिए यहाँ से देखिए और नीचे आएंगे तो देखिए ये इसकी शैडो आप देख रहे हैं, वेलकम के नीचे जो शैडो आ रहा है बना हुआ, ठीक है। तो ये हमारा शैडो इफेक्ट है, ये हमारा रिफ्लेक्शन है फ्रेंड्स, ये रिफ्लेक्ट का काम करेगा। देखिए शैडो को हम नॉर्मल कर देते हैं पहले जैसे था हमारा टेक्स्ट। अब देखिए मैं आपको रिफ्लेक्शन दिखाता हूँ, इसको हम ओके करते हैं और इफेक्ट पे जाके आपको रिफ्लेक्शन पे आप क्लिक करेंगे तो देखिए जो वेलकम है उस वेलकम का जो रिफ्लेक्शन है वो नीचे देखिए यहाँ पर बना हुआ आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ से आप रिफ्लेक्शन इसका चेक कर सकते हैं। रिफ्लेक्शन कई तरीके के हैं, देखिए यहाँ से आप देख लेंगे आपको रिफ्लेक्शन की जो आ, आ, स्पेस है वो उसके वेलकम के साथ साथ चिपका हुआ चाहिए या थोड़ी दूरी पे चाहिए या उससे थोड़ा दूरी पे चाहिए, वो आप यहाँ से अपने हिसाब से रिफ्लेक्शन आपको कितना चाहिए, पूरा कंप्लीट वर्ड दिखना है या कम दिखना है, वो आप सारी चीज़ें आप यहाँ से देख सकते हैं अपने हिसाब से, ठीक है। आ, ये ग्लो है फ्रेंड्स, जो हमने ये टेक्स्ट लिखा है, रिफ्लेक्शन को हम नॉर्मल कर देते हैं।
देखिए नेक्स्ट जो हमारा ये टैक्स है, इस टैक्स के अगर आपको आउटलाइन के साथ ये ग्लो लगाना था, आप यहाँ से इसको ग्लो भी कर सकते हैं इस तरीके से। ये वेबल है, वेबल का मतलब जो वर्ड लिखा है उसका थोड़ा सा जो टेक्स्ट जो स्टाइल है वो चेंज हो जाएगा। थ्री थ्री डी ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो थ्री डी ऑप्शन में आ जाएगा, ठीक है। यहाँ से नहीं, मैं आपको यहाँ से समझाता हूँ, ज़्यादा ईजी होगा एक एक करके सब। ये थ्री डी रोटेशन है, वर्ड टेक्स्ट जो है वो इस तरीके से आप थ्री डी में भी कर सकते हैं, जो भी आपको चाहिए। इस टेक्स्ट वर्ड की जगह आप यहाँ पर कोई शेप के साथ भी कर सकते हैं, जो मैं अपनी लास्ट वीडियोस में आपको बता चुका हूँ, ठीक है। शेप वाली वीडियो में अगर आपने नहीं देखा तो वो देख लेना आप, ठीक है। तो ये सारी चीजें आप यहाँ से देख सकते हैं। ये ट्रांसफॉर्मेशन है, जो वर्ड है वो किस स्टाइल में आपको रखना है, किस तरीके से, ठीक है, वो सारी चीजें आप यहाँ से देख सकते हैं वन बाय वन करके। क्लियर? ओके, ये मैंने आपको बता ही दिया है, ठीक है, कि टेक्स्ट को कलर को फील करने के लिए ये यूज होता है, ये आपका क्लियर हो गया है। और उसके बाद आपका यहाँ पर ऑप्शन है ये सेव फिल कलर है फ्रेंड्स, जो जिस बॉक्स के अंदर आपने ये लिखा है उस बॉक्स को अगर आपको फिल करना है तो वो आप इस तरीके से इसको फिल भी कर सकते हैं। मान लीजिए मुझे इस कलर से फिल करना है तो मैंने ये फिल कर दिया, देखिए इस तरीके से, ठीक है। ये इसकी जो आउटलाइन है वो आपको कैसे चाहिए, मान लीजिए रेड चाहिए तो रेड पे क्लिक किया और यहाँ से ही मैं बता ही चुका हूँ आपको आउटलाइन का जो आउटलाइन है उसकी साइज जो है वो आप मोटा पतला कर सकते हैं, यहाँ से डैशेस दे सकते हैं, ठीक है, वो सारी चीजें आप देख लीजिएगा। और जो ये टेक्सेस है फ्रेंड, इसको आप ना मतलब इस बॉक्स में इस जैसे आपने यहाँ से देखिए क्या किया आपने यहाँ से, ये तो सिंपल कलर हमने फील कर लिया, ठीक है। अब यहाँ सिंपल कलर की जगह आप यहाँ से पिक्चर भी ले सकते हैं, पिक्चर में भी वेलकम लिख सकते हैं, जैसे कि मैं आपको लास्ट टाइम इस पर समझा चुका हूँ। देखिए इस पिक्चर है, इस पिक्चर के ऊपर यहाँ वेलकम लिखा हुआ है, ठीक है। मान लीजिए इस पिक्चर इस पिक्चर की जगह दूसरी कोई पिक्चर चाहिए तो आप यहाँ से दूसरी पिक्चर भी ले सकते हैं, उस पर ओके करेंगे तो बैकग्राउंड में वो पिक्चर आ जाएगी और उस पिक्चर के ऊपर ये वेलकम लिखा रहेगा, ठीक है। आ, इसकी जगह आप यहाँ ग्रेडियंट भी ले सकते हैं, ग्रेडियंट में भी लिख सकते हैं और टेक्सचर में भी लिख सकते हैं ये इस तरीके से, ठीक है। तो ये सब आप अपने कंप्यूटर पे कीजिएगा, आप प्रैक्टिस एक एक करके, ठीक है, आपको ज़्यादा इजी हो जाएगा समझना। और ये सब बता ही दिया आपको मैंने। और ये है फ्रेंड्स, मान लीजिए आपको पिक्चर्स के अंदर से टेक्सचर या पिक्चर नहीं लगाने तो आप सिंपल यहाँ से आ, क्लिक करेंगे शेप स्टाइल्स पे और यहाँ से भी आप देखिए अलग अलग जो इसका बैकग्राउंड कलर है वो इस तरीके से आप जो है वेलकम के पीछे चेंज करके लगा सकते हैं, देख सकते हैं एक स्टेप, ठीक है। तो ये भी कलर यहाँ से चेंज हो जाएंगे, ठीक है, क्लियर हो रहा है। ओके, नेक्स्ट ये शेप इफेक्ट है फ्रेंड्स, सेम वही चीज जो मैं आपको पहले की वीडियोस में बता चुका हूं कि जो अपना टेक्सचर है वो आपको किस स्टाइल में रखना है, किस तरीके से, वो सारी चीजें आप यहाँ से शेप स्टाइल चेंज कर सकते हैं। आप यहाँ से शेडो लगा सकते हैं अगर आपको इस टेक्स्ट में शेडो लगाना है तो, ठीक है। आप यहाँ से ग्लो लगा सकते हैं, ये सब मैं आपको बता चुका हूँ, ये आप देख लीजिएगा, ठीक है। यहाँ से वेबल कर सकते हैं और यहाँ से थ्री डी रोटेशन में आप इसको टेक्स्ट को रख सकते हैं जैसा भी आपको रखना होगा, ठीक। ये सब मैं आपको पहले बता चुका हूँ। ये सारी चीजें मैंने अपनी लास्ट की वीडियोस, लास्ट पहले की वीडियोस में बता रखा है, अगर आपने नहीं देखा तो आप देख लेना। इस अगर इस शेप की जगह आपको शेप चेंज करना होगा तो आप यहाँ से डायरेक्ट शेप पर क्लिक करके शेप भी चेंज कर सकते हैं, जो भी आपको शेप चाहिए होगा, ठीक। ये सब मैं आपको पहले बता चुका हूँ, इसलिए हम दोबारा इन चीजों को रिपीट नहीं करेंगे।
आई होप कि ये सारी चीजें आपको क्लियर हो गई होंगी। पीछे चलते हैं दोबारा इंसर्ट पर। Text Box क्लियर हो गया दोस्तों। अब नेक्स्ट देखते हैं, हमारा जो नेक्स्ट है वो है फ्रेंड्स हमारा हेडर एंड फुटर। जब हम header Footer पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर ऑप्शन आता है date and time plus slide number of footer. देखिए ये header Footer यहाँ पर इस तरीके से काम करेगा। देखिए यहाँ पर डेट और टाइम आ रहा है। डेट और टाइम का मतलब क्या है कि इस स्लाइड के कोने पे, मतलब नीचे की साइड में आपको क्या चाहिए, डेट और टाइम चाहिए, तो आप यहाँ डेट और टाइम पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर क्या करिए, अप्लाई पे क्लिक कर दीजिए। सिंपल अप्लाई पे क्लिक किया तो यहाँ पर देखिए क्या है कि नीचे यहाँ पर आज कितनी तारीख है, यहाँ पर देखिए 3 जनवरी 2021। यहाँ पर जो टाइम है वो देखिए डेट और टाइम आ गया। आपको मैनुअली टाइप करने की जरूरत नहीं है। आप इसका साइज थोड़ा सा मैं यहाँ से बड़ा कर देता हूँ, आपको ईजी हो जाएगा। देखिए ये आ गया, ठीक है। मान लीजिए आपको डेट और टाइम के साथ साथ आपको डेट और टाइम के साथ साथ यहाँ पर आ, कुछ और भी लिखना है तो आप यहाँ फुटर पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर वो टेक्स्ट लिख देंगे जो आपको यहाँ लिखना होगा, ठीक है। जैसे कि आपने यहाँ पर, मैंने यहाँ पर फिलहाल आपको वेलकम, यहाँ पर मान लीजिए मैं यहाँ स्लाइड लिख देता हूँ, सिंपल स्लाइड्स लिखा और यहाँ से मैंने अप्लाई पे क्लिक कर दिया। तो देखिए क्या हुआ, ये डेट और टाइम आ गया और यहाँ बीच में स्लाइड आ गया है, ठीक है। अब ये पेज नंबर भी आपको देना है कि कौन सा पेज नंबर है, तो फुटर पे जाएंगे और यहाँ Slide Number पे क्लिक करेंगे और यहाँ से अप्लाई कर देंगे। तो ये देखिए ये यहाँ पर पेज स्लाइड भी आ गया, मतलब Slide Number कौन सी है, Slide Number 1 है, यहाँ स्लाइड लिखा है, यहाँ 1 लिखा है और यहाँ आज की डेट लिखी हुई है, ठीक है। तो ये फिलहाल मतलब हमारा जो काम है वो हेडर एंड फुटर का होता है, ठीक है। आप चाहो तो डेट जो है मैनुअली भी कर सकते हैं, आप यहाँ से इसको चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है। डेट और डेट का जो फॉर्मेट है वो भी चेंज कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपको ऐसे चाहिए तो आप इस तरीके से भी अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें क्या आएगा, 3 जनवरी 2021 आ गया, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारा जो है वो डेट और टाइम आप फुटर यहाँ से सारे ऑप्शन चेक कर सकते हैं। यहाँ से आप लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं, जिस किसी दूसरे लैंग्वेज में अगर आपको लिखना होगा तो आप यहाँ से हिंदी, इंग्लिश, इंडिया जिस भी चाहिए अप्लाई कर लेंगे तो आपको यहाँ डेट और टाइम जो है वो हिंदी में लिखा आ जाएगा। अगर आपके पास इस कंडीशन में आपका जो टैक्सेस है वो टैक्स जो है वो आपका हिंदी फॉन्ट आपके पास कंप्यूटर में ऑलरेडी होना चाहिए, ठीक है, तो ज्यादा इजी हो जाएगा। देखिए यहाँ पर आपका जो है वो हिंदी में यहाँ लिखा हुआ आ गया है फ्रेंड्स, ठीक है, टाइम और डेट। ओके, नेक्स्ट ये क्लियर हो गया हमारा। आ, दूसरा ऑप्शन है हमारा यहाँ पर WordArt. WordArt क्या होता है, इसके लिए मैं यहाँ एक नई स्लाइड ले रहा हूँ और यहाँ समझते हैं। आ, जैसे मैंने यहाँ पर एक नई स्लाइड ली, ठीक है। अब इस स्लाइड के ऊपर क्या है, मैंने यहाँ पर आएंगे हम पहली स्लाइड पर और यहाँ पर जैसे मैंने कुछ लिख लिया, जैसे यहाँ पर हमने अपने चैनल का नाम लिखा या कुछ और है, टू आर चैनल चैनल, ठीक है। और यहाँ पर हमने लिख लिया। अब यहाँ से आप टेक्स्ट बढ़ा छोटा कर सकते हैं सारी चीजें, ठीक। आ, तो ये जो होता है वो दोस्तों किस लिए होता है, WordArt आ, WordArt में टैक्सेस के लिए। अब मान लीजिए यहाँ पर आपको इस तरीके से ना लिख के सिंपली लिखना है तो आप क्या करेंगे, इसको हम यहाँ से डिलीट करते हैं, WordArt पर आते हैं और यहाँ से आप डायरेक्ट क्लिक कीजिए और यहाँ पर वो टेक्स्ट लिख लीजिए, जैसे हमने यहाँ लिखा सब्सक्राइब, ठीक है। आप मैनुअली भी लिख सकते हैं और आप यहाँ WordArt पर भी आगे लिख सकते हैं, मैंने आपको दोनों तरीके से बता दिया, ठीक है। Subscribe to our YouTube channel, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे आगे लिख सकते हैं और ये सारी चीजें मैंने आपको पहले बता दिया है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा फ्रेंड्स में डेट और टाइम, जो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए डेट और टाइम पे जब क्लिक करेंगे तो सिंपल वही चीज डेट और टाइम जो मैं आपको यहाँ पर header footer में समझाया है वो चीजें आप यहाँ से अप्लाई करके देख सकते हैं। और ये Slide Number है फ्रेंड्स, Slide Number का मतलब क्या है, देखिए मैं पहले यहाँ पर और कुछ स्लाइड ले लेते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर देखिए अब मेरे पास यहाँ कितनी स्लाइड्स हो गई हैं, ये सेवन स्लाइड्स है मेरे पास, ठीक है। सेवन नहीं है, हाँ सेवन स्लाइड है, लेकिन आप देख रहे हैं यहाँ पर स्लाइड के नीचे जैसी मैंने सेवन कर रखा है, सेवन स्लाइड लिखा है, तो अब हर स्लाइड के नीचे देखिए यहाँ पर डेट आ रही है, यहाँ स्लाइड आ रहा है, यहाँ Slide Number ऑलरेडी जो है ये अप्लाई हो रखा है, क्योंकि ये मैंने पहले ही किया था। मान लीजिए मैं इसको क्या करता हूँ, इसको सबको रिमूव कर देता हूँ। कैसे रिमूव होगा, आप यहाँ इंसर्ट पे क्लिक कीजिए और header footer पे जाइए और डेट और टाइम को हटा दीजिए यहाँ से, ठीक है। Slide Number footer इन सबको हटा के अप्लाई ऑल पे क्लिक कर देंगे तो आप देखिए सारे स्लाइड्स नंबर देखिए नीचे आप देख रहे हैं Slide Number जो लिखे हुए थे वो सारी चीजें जो है यहाँ से क्या हो गई हैं, गायब हो गई हैं। अब यहाँ पर कोई Slide Number या कुछ भी लिखा हुआ नहीं आ रहा है, ठीक। अब सेम वही चीज आपको अप्लाई करना है तो डायरेक्ट या तो आप header footer से भी वो चीज कर सकते हैं जैसे हमने पहले किया है, नहीं तो आप सिंपली Slide Number पे क्लिक कीजिए और सिंपल आपको यहाँ डेट और टाइम पे क्लिक करना है, ठीक है। आपको हिंदी की जगह इंग्लिश में चाहिए तो इंग्लिश में आप यहाँ क्लिक कर देंगे। सिंपल डेट फॉर्मेट आपका क्या होना चाहिए वो आप यहाँ से चूज कर लेंगे, Slide Number यहाँ चूज कर लेंगे, फुटर में आपको स्लाइड लिखना है, ये स्लाइड की जगह कुछ और लिखना है तो आप यहाँ लिख लेंगे, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पर सब्सक्राइब लिख दिया है और यहाँ पर आपको अप्लाई ऑल पे सब पे चाहिए या सिर्फ इसी पे चाहिए, अगर पहले ही स्लाइड पे चाहिए तो, तो अप्लाई पे क्लिक करेंगे और सब पे चाहिए तो अप्लाई ऑल पे। तो अप्लाई में पहले बता चुका हूं, अप्लाई ऑल करते हैं तो आप देखेंगे यहाँ लिखा रहा है तीन जनवरी, आ, मैं थोड़ा सा बड़ा कर देता हूं आपको क्लियर दिखाई दे, ठीक है। आप देख रहे हैं यहाँ लिखा रहा है तीन जनवरी 2021 सब्सक्राइब और पेज नंबर दो, ये पेज नंबर वन है, ये टू है, ये थ्री है, इस तरीके से आप देख सकते हैं ये थ्री पेज नंबर है, ये फोर है, ठीक है। तो आप यहाँ से Slide Number जो है सब पे अप्लाई कर सकते हैं। ये तो ये स्लाइड के लिए यूज होता है Slide Number, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन है दोस्तों हमारा सिंबल। सिंबल क्या होता है कि जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ लिखा ट्रस्ट, अब यहाँ पर आपको एक सिंबल देना है आर का, ठीक है। तो मैं सिंपल इसे सिलेक्ट करके सिंबल पे क्लिक करता हूं तो आप देखेंगे इसके अंदर कई सारे सिंबल्स जो हैं ये बने हुए हैं, ठीक है। इसमें से जो भी सिंबल आपको चाहिए होगा, जैसे मान लीजिए रजिस्टर्ड का सिंबल मुझे चाहिए तो मैं यहाँ आर वाला जो सिंबल आप देख रहे हैं रजिस्टर्ड साइन है, यहाँ पर जो है ये हमारा कॉपीराइट साइन है, ठीक है। तो जो भी आपको साइन चाहिए होगा सिंबल वो उस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे मैं रजिस्टर्ड का चाहिए तो मैं यहाँ रजिस्टर्ड पे क्लिक करके यहाँ पे इंसर्ट पे क्लिक करूंगा।
तो और यहाँ से क्लोज कर देंगे। तो हम देखेंगे यहाँ पर जो रजिस्टर्ड का जो सिंबल है वो यहाँ आ गया। अब इसके पीछे आप कुछ लिख सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ ट्रस्ट लिखा और ट्रस्ट के ऊपर जो है वो आर मतलब कि रजिस्टर्ड का सिंबल बना हुआ है। इसका मतलब क्या है कि जो ट्रस्ट है वो रजिस्टर्ड है, ठीक है। तो ये फ्रेंड्स होता है हमारा बेसिकली सिंबल का काम, ठीक है। ऑब्जेक्ट का कुछ खास यूज नहीं है दोस्तों, ठीक है, इसको हम छोड़ देते हैं। आई होप दोस्तों कि आपको जो ये वीडियोस है वो अच्छे से समझ में आ गई होगी। इस वीडियो से रिलेटेड अगर दोस्तों आपको किसी भी तरीके का कोई डाउट्स है तो सिंपली आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में हमें अपने डाउट्स को लिखकर बताएं। मैं जब भी आपके डाउट्स को देखूंगा उसका जल्द से जल्द रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। अगर दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो जरूर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर लें, ताकि आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन डायरेक्टली आपको मिलती रहेगी और आप उन वीडियोस को देखकर बहुत सारी चीजें कंप्यूटर के अंदर सीख सकेंगे। थैंक यू फ्रेंड्स, हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियोस के साथ।